हेलो दोस्तों, चलिए आज हम ये flowertutorial बनाएंगे। देखिए डिज़ाइन कैसा लग रहा है कमेंट करके बताइएगा। पसंद आए लाइक एंड शेयर कीजिएगा। बहुत ही इजी डिज़ाइन है ये और बहुत ही अच्छा दिखता है ये। देखिए देखने में बहुत ही प्यारा दिख रहा है ये। तो डिज़ाइन कैसा है ज़रूर बताइएगा, प्लीज़ लाइक एंड शेयर कीजिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। बनाने के लिए हम पहले ऐसे नॉट लगाएंगे। नॉट लगाने के बाद से हम यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच फाइव चेन कर लेंगे। फर्स्ट वन में लेके हम इसे ज्वाइंट करेंगे, धागे को खींचेंगे, हम यहाँ पर पफ बनाएंगे। ऐसे एक हुआ, दो तीन चार पाँच, फाइव टाइम हम धागे को खींच रहे हैं। फिर इसके नीचे से ऐसे निकालेंगे, बांधेंगे, फिर फंदे लेंगे सेम जगह पे, फिर एक और पफ बना लेंगे हम। एक दो तीन चार पाँच, फिर इसके नीचे से ऐसे निकालेंगे, ये बांधेंगे। उसके बाद से हम फिर एक दो तीन चार पाँच, फाइव चेन करेंगे, फंदे लेंगे, फिर यहीं पे फिर से पफ बनाएंगे। एक दो तीन चार पाँच, फिर इसके नीचे से ऐसे निकालेंगे, बांधेंगे, फंदे लेंगे, फिर यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच, फिर इसके नीचे से ऐसे निकालेंगे और ये बांध लेंगे। देखिए फिर यहाँ पर हम फाइव चेन करेंगे, एक दो तीन चार पाँच, फिर फंदे लेंगे, फिर दो पफ एक पास फिर बना लेंगे हम, एक दो तीन चार पाँच बांध लेंगे। फिर यहाँ पर एक और पफ बनाएंगे, फाइव चेन, फिर दो और पफ बनाएंगे ऐसे। तो हमने चारों तरफ से ऐसे बना लिया पूरा। देखिए इसमें एट पफ बनाए हैं, दो दो पफ एक पास चार जगह बनाए हैं हम ऐसे। पहले वाले में लेके हम ऐसे ज्वाइंट करेंगे और ये बांध के कट कर लेंगे। देखिए, और इसे बैक साइड हम लगा लेंगे ऐसे। बाद से हम ये कलर लेंगे ऐसे लेके, और जो ये फाइव फाइव चेन का किए हैं इसमें बनाना है हमें ऐसे बांध के एक दो तीन, थ्री चेन डबल फंदे लेंगे, त्रिबल क्रोशिया बनाएंगे हम। एक दो तीन, दो हो गया, तीन चार चार हुआ और एक बना लेंगे यहाँ पर पाँच। फाइव हम त्रिबल क्रोशिया ऐसे बना लेंगे। उसके बाद हम यहाँ पर एक, दो, तीन, चार, पाँच, फाइव चेन कर लेंगे, डबल फंदे लेंगे, फिर से हम फाइव बनाएंगे ऐसे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, फाइव हम ऐसे बना लिए। अब उसके बाद से डायरेक्ट हम ये मिडिल वाला है इसमें हम लेके ऐसे ज्वाइंट कर लेंगे। देखिए फिर डबल फंदे लेंगे, फिर इसमें हम ऐसे ही एक, दो, तीन, चार, पाँच, फिर फाइव हम डबल क्रोश त्रिबल क्रोशिया यहाँ पर बना लिए। उसके बाद एक, दो, तीन, चार, पाँच, फाइव चेन कर लेंगे, फंदे लेंगे, फिर से फाइव ट्रिपल क्रोशिया बना लेंगे हम। एक, दो, तीन, चार, पाँच, फिर यहाँ नीचे ऐसे ज्वाइन करेंगे, फिर डबल फंदे लेंगे, फिर इसमें पहले फाइव ट्रिपल क्रोशिया बना लेंगे, फिर फाइव चेन करेंगे, फिर फाइव ट्रिपल क्रोशिया, फिर इसमें ज्वाइंट करेंगे, फिर इसमें बनाएंगे, फिर यहाँ ज्वाइंट करेंगे। तो देखिए हमने चारों तरफ से ऐसे बनाया, फिर यहाँ पर ज्वाइंट करेंगे और उसके बाद से डायरेक्ट ये जो पहला बनाए हैं इसमें लेके हम ऐसे ज्वाइंट कर लेंगे और ये बांध के कट करके निकाल लेंगे यहाँ से। तो देखिए हमने ये चारों तरफ से बना लिया। डिजाइन कैसा लग रहा है कमेंट करके बताइएगा, पसंद आए लाइक एंड शेयर कीजिएगा। डिजाइन कैसा है ज़रूर बताइएगा, प्लीज़ लाइक एंड शेयर कीजिएगा। Thank you.